दोस्तों नमस्कार, मैं संजय मग्गू और मौजूद हैं Desh Rojana के डिजिटल मीडिया मंच पर। हरियाणा विधानसभा चुनाव को हुए और अब हरियाणा की सरकार बने आज एक पूरा महीना हो गया है। आज विधानसभा का सेशन भी था और सेशन का अंतिम दिन था और इसके साथ साथ ही नायब सिंह सैनी सरकार की पहली महीना गांठ थी। एक वर्ष गांठ हुआ करती है जो एक साल में होती है और मैंने इसको कहा महीना गांठ, यानी कि एक महीना आज हरियाणा में नायब सिंह सैनी सरकार बने हो गया। मैं आपके साथ बातचीत में हूं एक विशेष बात को लेकर के कि सरकार, सरकार के नुमाइंदे यानी कि विधायक, मंत्री और ये सब, और इसके साथ साथ विधानसभा क्षेत्र। कहा यह जाता है कि जिस विधानसभा क्षेत्र का विधायक सत्ता में होता है वहां पर योजनाएं ज्यादा जाती हैं, वहां पर विकास के कार्य ज्यादा होते हैं, वहां पर सरकार की तरफ से फंडिंग ज्यादा मिलती है। और जहां विपक्ष का विधायक हुआ करता है वहां पर कहीं सरकार की योजनाओं में उतना फायदा, उतना मुनाफा और उतनी योजनाओं का लाभ नहीं मिल पाता। हालांकि भारतीय जनता पार्टी की सरकार, चाहे वो मनोहर लाल खट्टर थे और चाहे अब नायब सिंह सैनी हो, ये भले ही खूब कहें कि सरकार चाहे विधायक पक्ष का हो या विपक्ष का हो, वे पूरी तरह से बिना किसी भेदभाव के हर क्षेत्र में विकास हुआ करता है। और राजनीति के लिए एक ये बुनियाद बनाने का काम भी हुआ करता है कि अगर किसी विधानसभा क्षेत्र में आपका विधायक नहीं बना तो भविष्य में वहां पर सब ठीक रहे। इसके लिए जब आप समान विकास की बात करते हैं तो फिर लोगों के बीच में संदेश जाता है। खैर, मैं आपके साथ बात को लेकर के हूं जो मैं आपको बता रहा था कि सरकार, विधायक और फिर विधानसभा क्षेत्र। अगर सत्ता पक्ष का विधायक हो तो विधानसभा क्षेत्र को ज्यादा काम मिलते हैं और विपक्ष का विधायक हो तो फिर उस विधानसभा क्षेत्र की तरफ सरकार की निगाहें कुछ टेढ़ी रहती हैं। मैं आपसे बात कर रहा हूं हरियाणा के एक ऐसे विधानसभा क्षेत्र की जो पिछले लगातार तीन, तीन टर्म में 2009, 2014 और 2019 किसी ना किसी रूप में सरकार के साथ जुड़ा रहा और पहला ऐसा मौका है कि जब उसका विधायक विरोधी पक्ष का है। एक ऐसा क्षेत्र जहां पर भारतीय जनता पार्टी का कमल तो कभी नहीं खिला, लेकिन 2014 और 2019 की सरकारों के अंदर सरकार का लाभ यहां पर या सरकार की योजनाएं लाने का दावा वो जनप्रतिनिधि जरूर करते रहे। मैं आपसे बात कर रहा हूं पृथला विधानसभा क्षेत्र की। पृथला विधानसभा क्षेत्र जो 2009 के पहले चुनाव में जहां पर पहला चुनाव हुआ था, जो 2007 के परिसीमन में अस्तित्व में आया था, 2009, 2014 और 2019 इन तीन सरकारों में पृथला विधानसभा के नुमाइंदे सरकार के नजदीक के रहे, चाहे वो प्रतिनिधि सरकार के थे या विपक्ष के थे, लेकिन नजदीकियां सरकार के साथ रही, वो सरकार के साथ खड़े हुए दिखे, समर्थन देते दिखे। और ये पहला मौका है जब पृथला विधानसभा क्षेत्र का विधायक पूरी तरह से स्पष्ट रूप से विरोधी पक्ष का है।
2009 के चुनाव में आपको बता दें कि हरियाणा के अंदर कांग्रेस की सरकार बनी थी और पृथला से विधायक बने थे raghuvir singh tewatia, जो अब दोबारा से विधायक हैं। यानी कि 2009 में कांग्रेस के विधायक raghuvir singh tewatia और सूबे में कांग्रेस की सरकार, कांग्रेस की सरकार भूपेंद्र सिंह हुड्डा मुख्यमंत्री। पहला मौका था जब सरकार के साथ डायरेक्ट विधायक जुड़ा हुआ था। और पृथला विधानसभा के लिए ये बात कह सकते हैं आप कि उसी समय अस्तित्व में आया हुआ विधानसभा क्षेत्र और पहली बार जब उनका विधायक नुमाइंदा चुना गया तो वो सरकार का नुमाइंदा था। हालांकि raghuvir singh tewatia सरकार के अंदर वजीर तो नहीं बन पाए थे, लेकिन भूपेंद्र सिंह हुड्डा के और दीपेंद्र हुड्डा के बड़े नजदीकी होने के चलते दावा चलता है उनका हमेशा कि विधानसभा क्षेत्र में जितने काम 2009 के दौरान में हुए, 9 से 14, raghuvir singh tewatia दावा करते रहे कि उतना कभी नहीं हुआ। खैर, ये दावे उनके हैं और विपक्ष के लोग उस पर तंज भी जरूर कर सकते हैं। और अब raghuvir singh tewatia आप केवल विपक्ष के विधायक हैं। जब सीरीज वाइज आपके साथ आऊंगा तो बताऊंगा लास्ट में इस वीडियो के। तो 2009 का विधायक सरकार के साथ सीधा जुड़ा हुआ, कांग्रेस की सरकार, भूपेंद्र हुड्डा मुख्यमंत्री, कांग्रेस का विधायक raghuvir singh tewatia prithla के विधायक। 2014 का चुनाव हुआ। 2014 के चुनाव में यहां पर ना कांग्रेस जीती ना bjp जीती, ना कांग्रेस का नेता विधायक बना, raghuvir singh tewatia ही कैंडिडेट थे, चुनाव हारे, और ना यहां पर भारतीय जनता पार्टी का नेता विधायक बना, नैनपाल रावत को टिकट था, वो भी चुनाव हारे। और 2019 में विधायक बने यहां से पंडित tek chand sharma, बहुजन समाज पार्टी के विधायक। बहुजन समाज पार्टी के हरियाणा के अंदर इकलौते विधायक tek chand sharma ने 2014 में विधायक बनने के अगले दिन ही समर्थन दे दिया भारतीय जनता पार्टी को। बहुजन समाज पार्टी के विधायक तो बने रहे, लेकिन इसके साथ ही तमाम जो सरकारी योजनाओं का लाभ मिले, सरकारी योजनाओं का फायदा मिले, इसको लेकर के tek chand sharma ने भाजपा की सरकार को समर्थन दिया और हमेशा भाजपा के नेताओं के साथ उनके बगलगीर होकर के दिखाई दिए। हालांकि अब तो tek chand sharma भारतीय जनता पार्टी में ही हैं, विधानसभा का चुनाव तो हार गए, लेकिन अब वो भाजपा में है। मैं आपसे बात जो कर रहा हूं 2014 से 19 की, और उस दौरान में tek chand sharma भी दावा करते हैं कि पृथला विधानसभा क्षेत्र में कौशल विश्वविद्यालय सहित कई बड़ी योजनाएं आई। 2019 का विधानसभा चुनाव आया और 2019 के विधानसभा चुनाव में भी ये तीसरा चुनाव हुआ और कांग्रेस के लिए दूसरा, जिसमें कि ना तो भारतीय जनता पार्टी जीती तीसरी बार चुनाव में और ना कांग्रेस जीती दूसरी बार चुनाव में। 2019 में पृथला से विधायक बने नयनपाल रावत, कांग्रेस के raghuvir singh tewatia भी चुनाव हार गए और भारतीय जनता पार्टी के जो कैंडिडेट थे वो भी चुनाव हार गए।
दोनों नेता भाजपा और कांग्रेस के चुनाव हारे और नैनपाल रावत इंडिपेंडेंट विधायक बने। 2019 में भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनी, मनोहर लाल खट्टर मुख्यमंत्री बने, लेकिन उनको मेजोरिटी नहीं मिली। अल्पमत की सरकार थी, निर्दलीय विधायक नैनपाल रावत थे और नैनपाल रावत ने पहले ही दिन समर्थन दे दिया मनोहर लाल खट्टर की सरकार को, bjp सरकार को। खुद भी हरियाणा सरकार के अंदर चेयरमैन रहे। सत्ता के अंदर बिना विधायक हो, सत्ता का यानी कि सरकार का बिना विधायक होते हुए, सत्ताधारी पार्टी का विधायक ना होते हुए भी पहली बार पृथला विधानसभा क्षेत्र को सरकार के अंदर प्रतिनिधित्व मिला बतौर चेयरमैन। और इसके साथ ही नैनपाल रावत पांच साल भारतीय जनता पार्टी के साथ रहे। डायरेक्ट नहीं तो इनडायरेक्ट विधायक सत्ता के साथ जुड़ा रहा। नैनपाल रावत भी दावा करते हैं कि उनके जो कार्यकाल में विकास क्षेत्र बड़ी संख्या में हुए, लेकिन अब की बार वो चुनाव में तीसरे स्थान पर रह गए, पिछड़ के तीसरे स्थान पर आए। 2024 का चुनाव हुआ दोस्तों, और इस चुनाव के अंदर जो प्रतिद्वंदी तीनों, जो परंपरागत प्रतिद्वंदी थे, तीनों आमने सामने थे, लेकिन 2009 दोहराया गया और दोहराते हुए यहां चुनाव जीते फिर से Raghuvir Singh Tewatia. tek chand sharma दूसरे नंबर पर रहे और नैनपाल रावत तीसरे नंबर पर रहे, जो 2009 में हुआ था। और इस चुनाव के अंदर 2024 में Raghuvir Singh Tewatia कांग्रेस से विधायक तो बन गए, लेकिन सरकार बनी प्रदेश के अंदर भारतीय जनता पार्टी की, नायब सिंह सैनी मुख्यमंत्री बने हैं। अब Raghuvir Singh Tewatia ने जब विधानसभा के पहला जो सत्र चल रहा है, जिसका बृहस्पतिवार को दूसरा दिन था, और बृहस्पतिवार को विधानसभा के अंदर बोलते हुए Raghuvir Singh Tewatia ने पृथला के लिए कई मांगे उठाई और ये संदेश दे दिया कि वो सरकार के सामने खड़े होकर के अपनी बात रखेंगे, अपनी मांग बनवाने की कोशिश भी करेंगे। Raghuvir Singh Tewatia ने पृथला को सब डिवीजन बनाने की मांग की। पृथला के साथ ही जो बल्लभगढ़ जो सब डिवीजन के, के जो गांव हैं, उनमें से किसी गांव को, दयालपुर जैसे किसी बड़े गांव को कहा कि इनको सब डिवीजन बनाया जाए बल्लभगढ़ की जगह। और इसके साथ साथ पृथला को विधानसभा क्षेत्र को लेकर तमाम मांगे रखी। यानी कि पहला चुनाव जिसके अंदर की सरकार विरोधी कोई नेता विधायक बना और जो सरकार विरोधी ही रहेगा पांच साल तक। इसके साथ ही Raghuvir Singh Tewatia ने एक संदेश दे दिया कि विधायक तो भले ही विपक्षी दल के हैं वो, लेकिन सरकार के कान खड़े करते रहेंगे, अपनी बात रखते रहेंगे। आपको क्या लगता है कि Raghuvir Singh Tewatia विपक्ष के विधायक होते हुए अब की बार पृथला में क्या विकास कार्यों की कोई नई कोई नया कीर्तिमान स्थापित कर पाएंगे? आपको क्या लगता है कि Raghuvir Singh Tewatia विपक्ष के विधायक होते हुए सरकार से पृथला के लिए क्या कुछ ला सकते हैं? और आपको क्या लगता है कि जो पहली बार पृथला विधानसभा में हुआ है कि सत्ता विरोधी विधायक, उसका क्या विधानसभा क्षेत्र पर कैसा अनुकूल या प्रतिकूल प्रभाव रहेगा? कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं। जुड़े रहे हमारे साथ, देखते रहें Desh Rojana.